हेलो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर कर रही हूँ Gajar Ka Halwa बनाने की रेसिपी। यह एक ऐसी रेसिपी है जो हर किसी को पसंद आती है और सर्दियों के मौसम की तो जान होती है। तो आइए इसे कैसे बनाते हैं इस विडियो में देखते हैं, बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही टेस्टी हलवा। Gajar Ka Halwa बनाने के लिए मैंने तीन किलो गाजर ली है। गाजर को अच्छे से धो करके साफ़ कर ली है। अब हम गाजर के दोनों कोनों से थोड़ा-थोड़ा टुकड़ा निकाल देंगे और इसे छील लेंगे। इस तरह हम सारी गाजरों को छील करके तैयार कर लेंगे। गाजर को छीलना ज़रूरी है क्योंकि इसमें थोड़ी बहुत कहीं मिट्टी रह जाती है या कहीं के रेशे रह जाते हैं, तो वह अच्छे से साफ़ हो जाए, इसलिए हम इसे छीलते हैं। तो इस तरह हम सारी गाजर को छील लेंगे। उसके बाद हम इसे कद्दूकस कर लेंगे। अगर आप कद्दूकस करना नहीं चाहते हैं तो गाजर के छोटे-छोटे टुकड़े कर लें। उन टुकड़ों को आप ग्राइंडिंग जार में ग्राइंड कर लें तो उससे भी आपका अच्छा हलवा बनकर तैयार होगा। तो इस तरह हम सारी गाजर को कद्दूकस कर लेंगे। तो हमारी गाजर कद्दूकस हो चुकी है, आप देख सकते हैं ये मैंने तीन किलो गाजर ली है। अब हम कढ़ाई को गर्म होने के लिए चढ़ा देंगे। आप देख सकते हैं चम्मच का साइज, इस चम्मच से मैं चार चम्मच घी डालूंगी। तो ये चार चम्मच घी डाल दिया है। इसे अच्छे से पिघलने देते हैं। तो घी हमारा मेल्ट हो गया है। अब इसमें डाल देंगे हम कद्दूकस की हुई गाजर को। सारी गाजर को हम इसमें डाल देंगे और इसे दस से पंद्रह मिनट के लिए हम इसे पकाएंगे। जब तक कि हमारी गाजर सॉफ्ट हो जाए तब तक हम इसे पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी गाजर सॉफ्ट होने लगी है। तो हम इसे मीडियम आंच पर ही पकाएंगे। मैं चूल्हे पर बना रही हूँ, अगर आप गैस पर बना रहे हो तो इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही पकाएं अच्छे से, तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तीन किलो गाजर के लिए मैं इसमें डेढ़ लीटर कच्चा दूध डालूंगी।
अगर आप इसमें मावा डालना चाहते हैं तो आप इसमें मावा भी ऐड कर सकते हैं इस स्टेज पे आकर, और आप दूध की क्वांटिटी कम कर लें। मैं इसमें मावा नहीं डालूंगी, इसलिए मैंने कच्चा दूध लिया है डेढ़ लीटर। अब हम इसमें दूध के साथ पकाएंगे। जब तक कि हमारा हलवा ड्राई नहीं हो जाता तब तक हमें इसे पकाना है। मीडियम फ्लेम पर ही इस पकाएं। तो दूध हमारा पूरा टूट जाएगा तो इसमें मावे का टेस्ट अपने आप आ जाएगा। और अगर आप मावा डालना चाहते हैं तो मावा भी डाल सकते हैं। अब ये कुछ किशमिश लिए हैं मैंने और आठ से दस इलायची, जिनको हम छील करके बारीक पाउडर बना लेंगे और इसे हम डाल देंगे हलवे में। तो ये इलायची डाल दी है मैंने और किशमिश भी हम इसमें ऐड कर देंगे। ये किशमिश भी ऐड कर देंगे। आप अपनी पसंद के अनुसार इसमें और भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं, काजू बादाम जो आपको पसंद हो। अब इसे थोड़ी थोड़ी देर में चलाते हुए इसे पकाना है और ड्राई होने तक हमें इसे पकाना है। तो हमारा टेस्टी हलवा बनकर तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं दूध में उबाल आ चुका है। तो हमें इसे मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है। तो दोस्तों ये बहुत टेस्टी हलवा बनकर तैयार होगा। आप मेरे तरीके से गाजर के हलवे को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट में बताएं कैसा बना है। और अगर मेरी रेसिपीज़ आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अब इसमें मैंने ऐड की है चीनी। चीनी आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, आप कितना मीठा खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से। तो यहाँ पर मैंने चीनी भी ऐड कर दी है। अब इसे अभी और पकाएंगे। तो तैयार है हमारा Gajar Ka Halwa. हमारे यहाँ ऐसा ही खाना पसंद करते हैं, इसलिए मैंने पूरा ड्राई नहीं किया है इसको। अगर आप इसे और भी ड्राई करना चाहते हैं तो इसे थोड़ी देर और पका लें तो ये और ड्राई हो जाएगा। तो तैयार है हमारा गर्मा गर्म Gajar Ka Halwa. बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुआ है दोस्तों। तो आप ज़रूर ट्राई करें एक बार। और कैसी लगी आपको मेरे गाजर के हलवे बनाने की रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताएं। और आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें Gajar Ka Halwa मेरे तरीके से। तो धन्यवाद दोस्तों। अगर विडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।